भाई लोग क्या हाल चाल दिस इस मी रोनी गाईस आज हम इस वीडियो में 6th नमबर का जो क्लास है DSL Basic English Book का क्लास उस बुक से पढ़ेंगे तो आज हम सिखेंगे कि Basic English का जो Present Perfect Tense ठीक है Present Perfect Tense का लेके ग्रामार में आप ग्रामार पढ़ चुके हो Present Continuous Tense का जो ग्रामार होगा पढ़ चुके है पर Spoken में पता है क्या है कि जस पढ़ते जाओ यार और कुछ सीखनी की ज़रुद ने ठीक है बोलते जाओ और पढ़ते जाओ में खा चुका हूँ चुका है चुकी है ऐसा ठीक है में खा चुका हूँ I have written हम लोग पढ़ चुके है we have read तुम खेल चुके है you have played ठीक है राम सो चुका है राम है स्लेप्ट मैंने उसे देखा है I have seen him कुछ जस पढ़ते जाओ यार कुछ शीखनी की ज़रुद ने है सिफ पढ़ते जाओ डीएसल बेसिक धामने सार ने ज्यास खुद का इस जो बोक पे जो इंट्रुट के है वह ही पढ़ते जाओ और कुछ नहीं चाहिए ठीक है कुछ सोचनी की ज़रुद ने है सब्जेक्ट जहीं देखिए कैसे जो नेगिटिक सेंटेज कैसे करते सब्जेक्ट है थाव थाव सब्रफशिक ब्लस वीतिए अब यहां असब दे सकते हैं क्या मैं खा चुका हूँ, have I eaten, क्या तुम लोग पड़ चुके हो, have you read, क्या तुम खेल चुके हो, have you played, क्या राम सो चुका है, has a राम स्लेप, क्या मैंने उससे देखा है, have I seen him, क्या वो, क्या वे लोग यहां आये है, have they come here, ठीक है, बहुत एजी है गाइस, practice करते जाओ, और कुछ न have has subject with the other words, ठीक है, यहां पर तो कुछ example दे, same example यहां पर answer किया गया है, ठीक है, राम नहीं, राम ने गारी क्यों खरीदा है, why has Ram water car, वे लोग कहां गया है, where have they gone, बच्चे कब आये है, when have the children come, राम ने ऐसा क्यों क्या है, why has Ram done so, तुमने full क्यों कैसे दिया है, why have you given the flower, आपने किसको पसंद किया है, whom have you liked, ठीक है, और subject have us, plus advert of the time, plus V3, देख सकते है, जो एक नया structure है, मैंने हमेशा आपकी मजद किया, I have always help you, I have always help you, मैंने कभी धून पन नहीं किया, he has never smoked, मैंने अकसर उसकी मजद की है, I have often help of him, वो तुरंत गया है, he has just gone, वो तुरंत गया है, he has just gone, वो अभी तक नहीं आया है, he has not, he has not come yet, मैंने उसे अनेक बात देखा है, I have seen him several times, easy है guys, कुछ नहीं spoken, so basic सिखो और फराटेदार इंग्लिस बोलो, बस हो गया है, काहमें, basic English spoken का, subject have has been, other words, since, एक जो time, जो रहता है, मैं सुबह से, बस तो, I have been busy since morning, मैं सुबह से बस ता, I have been busy since morning, मैं पिछले 10 दिन में से बीमार हूँ, I have been ill for last 10 days, वो एक सपता से बाहर गय, he has been outside for a week, मैं उसे, मैं दस बर्षों से एक बीद्रा तुए, I have been a student for 10 years, आप कल से पढ़ेशान हो, you have been traveled since yesterday, subject have has not been, other words, since, or for last time, ठीक है, मैं सुबह से बस्त नहीं हूँ, I have not been busy since morning, since morning, मैं कल से बीमार नहीं, I have not been busy, sorry, I have not been ill since yesterday, वो एक सपता से घर पर नहीं है, he has not been at home for a week, तुम बच्पन से पढ़ेशान नहीं हो, you have not been trouble since childhood, वो दिवाली से यहां नहीं है, he has not been here since दिवाली, तो गाइस यह था अच का वीडियो, देखिए, आपके लिए, आपके मदद के लिए, मैं इस बूक से आपको पढ़ा रहा हूँ, तो गाइस सीखिए, धामिनस और साय का जो basic English book है, उससे सीखिए, और गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले गाइस, प्लिस गाइस, डू सब्सक्राइब इस चैनल, थैंक्यू गाइस, साइनि आउट,